हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फ्रेंड STUDY CIRCLE चैनल में। चलिए दोस्तों, अगले पार्ट में हम लोग चलते हैं आर ओ आर ओ के लिए जो WORD POWER की सीरीज चल रही है। यदि चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगा तो अपने फ्रेंड सर्किल में भी शेयर कर दीजिएगा, जो भी लोग कंपटीशन की तैयारी करते हैं और जिनका इंग्लिश पोर्शन वीक हो। आज का पहला वर्ड है रिपल्सिव। रिपल्सिव मीन्स होता है अप्रिय और इसका जो सिनोनिम्स होगा वो होगा डिस्टेस्टफुल। तो डिस्टेस्टफुल जो है इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। और लर्न कैसे करेंगे या फिर किस चीज़ से इसे कनेक्ट करेंगे, तो रिपल्सिव जो है जैसे शिव, भगवान शिव जी की आराधना करने से हमें अप्रिय चीज़ों से मुक्ति मिलती है। तो सिंपली हम इसी वर्ड में ही कनेक्ट करके इसे लर्न कर सकते हैं, रिपल्सिव यानी अप्रिय चीज़। कोई भी अप्रिय चीज़ होती है तो आप उसे पसंद नहीं करते हैं। तो शिव, भगवान शिव की यदि आप पूजा पाठ करते हैं तो सिंपल सी बात है, आप अप्रिय चीज़ों से दूर रहेंगे, आपको उन चीज़ों से मुक्ति मिलती है। अगला वर्ड है रेट्रीब्यूशन। रेट्रीब्यूशन मीन्स होता है दंड, या फिर इसे एक और मीनिंग होता है जिसे प्रतिकार बोलते हैं या फिर बदला बोलते हैं। तो रेट्रीब्यूशन का जो सिनोनिम्स होगा वो होगा पनिशमेंट। तो इस चीज़ को आप सेंस में याद कर लीजिएगा कि दंड भी होता है और रिवेंज भी होता है, यानी कि बदला लेना भी होता है, प्रतिकार भी होता है। तो रेट्रीब्यूशन दंड होता है। अगला वर्ड है सैंक्टिफाई। अगला वर्ड जो है वो है sanctify, S A N C T I F Y, यानी कि शुद्ध करना या फिर पवित्र होना। जैसे आप इस तरह से लर्न कर सकते हैं कि लोग संगम नहाने जाते हैं तो अपने आप को सैंक्टिफाई करते हैं, अपने आप को शुद्ध करते हैं। तो इसे सैंक्टिफाई इस तरह से कनेक्ट करके आप लर्न कर सकते हैं। अगला जो वर्ड है वो है सेक्लूजन। सेक्लूजन मीन्स होता है अकेलापन या एकांतता। इसका जो सिनोनिम्स होगा वो होगा सॉलिट्यूड। दोस्तों आपको कनेक्ट करने के लिए मैंने पहले पार्ट में ही बता दिया था, या तो आप सेंटेंस में इस्तेमाल कर लीजिए डायरेक्ट, या फिर आप उसी वर्ड से उसमें थोड़ा सा काट छाट करके उसी पे फिट कर लीजिए। अब यहाँ पे जो है सेक्लूजन को आप किस तरह से याद करेंगे, जैसे कंफ्यूजन का सॉल्यूशन सेक्लूजन में नहीं है, सिंपल याद हो जाएगा। आप कहीं भी लिख लेंगे, एक से दो बार पढ़ेंगे, याद हो गया। यानी कि कंफ्यूजन का जो सॉल्यूशन है वो सेक्लूजन में नहीं है, अकेलेपन में नहीं है। आपको लोगों से मिलना पड़ेगा, उसके बारे में बातचीत करनी पड़ेगी। तो सेक्लूजन आपको इस तरह से लर्न हो जाएगा। अगला जो वर्ड है वो है सेग्रीगेट। सेग्रीगेट मीन्स होता है अलग करना, यानी कि आइसोलेट और डिवाइड इसके सिनोनिम्स हो जाएँगे।
अब इसी वर्ड से आप इसे थोड़ा सा डिवाइड करके, यानी इसी वर्ड में ही अलग अलग करके आप इस मीनिंग को लर्न कर सकते हैं कि जैसे गेट है, सेग्रीगेट है, तो गेट अपना अपना गेट सेग्रीगेट कर लीजिए, अपना अपना गेट सेग्रीगेट कर लीजिए, यानी अलग कर लीजिए, आपका अलग होगा, उनका अलग होगा, मेरा अलग होगा। तो सेग्रीगेट को इस तरह से लर्न किया जा सकता है। S H A double L O W, shallow. Shallow means होता है उथला, यानी कि सरफेस अनडिप्ड, यानी जो गहरा ना हो, थोड़ा बहुत यानी कि उथला हो, उस पोजीशन को या फिर पृथ्वी की उस जगह को हम लोग उथला जगह बोल सकते हैं, सैलो बोल सकते हैं। अगला जो वर्ड है वो है श्रिंकेज। श्रिंकेज मीन्स होता है सिकुड़न, कोई चीज़ सिकुड़ जाती है उसको हम श्रिंकेज बोलते हैं। और सिंपली इसको आम भाषा में भी यूज़ किया जाता है कि वो चीज़ श्रिंकेज हो गई है, यानी कि इसे प्रेशर सिनोनिम्स होगा, कंप्रेशन भी इसका सिनोनिम्स हो जाता है। इसके आप मीनिंग पे भी विशेष रूप से ध्यान देंगे, स्पेलिंग पे अक्सर त्रुटियां करके एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि इसका सही वर्ड क्या होगा। तो श्रिंकेज का S H R I N K A G E. Next word है सिग्निफिकेंट। सिग्निफिकेंट मीन्स होता है महत्वपूर्ण। आप इसे इसके सिनोनिम से ही याद करेंगे, इम्पॉर्टेंट, नेसेसरी, एसेंशियल। तो ऐसा क्या वर्क है जो आपके लिए सिग्निफिकेंट है, यानी कि महत्वपूर्ण है, नेसेसरी यानी ज़रूरी है। तो आप इसके सिनोनिम से ही लर्न कर लेंगे, बड़े आराम से याद हो जाएगा। स्पेलिंग जो होगा S I G N I F I C A N T. यहाँ पे इनसिग्निफिकेंट यदि I N लगा दिया जाए तो इनसिग्निफिकेंट हो जाता है, जिसे हम लोग महत्वहीन बोल देते हैं। तो इसका एंटोनिम्स जो होगा वो इनसिग्निफिकेंट I N लगा देने से हो जाता है। अगला वर्ड है स्परियस। स्परियस मीन्स होता है नकली, यानी कि फेक, फ्रॉडुलेंट। स्परियस नोट बहुत ज़्यादा चलते हैं तो इसको नोट से कनेक्ट करके याद कर लेते हैं। जैसे कि सौ के नोट जो जो मार्केट में चलते हैं, हम लोग के आसपास हम लोग इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें सौ के जो नोट होते हैं वो स्परियस होते हैं, यानी कि नकली होते हैं। तो सिंपली याद हो जाएगा। और आज का लास्ट जो वर्ड है वो है सोबर। सोबर मीन्स होता है संयमी या फिर गंभीर। सिनोनिम जो होगा वो होगा सीरियस या सेंसिबल। तो दोस्तों जो वर्ड का जो तरीका है लर्न करने का वो यही है, क्योंकि बहुत सारे वर्ड हैं। आपको एग्ज़ाम यदि प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको बहुत सारे वर्ड लर्न करना पड़ता है। फिर उसको क्या है कि यदि आप इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो तो एकदम परफेक्ट है आपके लिए, क्योंकि क्या है कि आपको जो भी वर्ड याद करते हैं वो आप वहाँ पे सोचने की क्षमता आपकी जो होती है बढ़ जाती है, और आपको जो उसका एडिटोरियल हुआ चाहे जो भी हुआ उसको जब आप लर्न करेंगे तो उसमें आपके जो मीनिंग्स होंगे वो क्लियर होते जाएँगे, न्यू वर्ड भी मिलेंगे, वहाँ से भी आप उसको खोज के उस चीज़ को नोट करके आप बड़े आसानी से लर्न कर सकते हैं।
तो यदि आप नए स्टूडेंट हैं और एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेहद यूज़फुल वीडियो रहेगा। और आगे की जो वीडियो आएगी इसी तरह से 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। आप इसे कभी भी दो बार देख सकते हैं और 10 मिनट के अंतर्गत ही ये वीडियो रहती हैं। तो आज की वीडियो दोस्तों यहीं पे समाप्त होती है। इससे रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल हो, कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों तो शेयर कीजिए, व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाइए, सभी लोगों को शेयर कीजिए ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत लोगों को पहुँचे।